स्वागत है आप सभी का, आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। सभी मित्रों को सुप्रभात, very good morning to all of you. छत्तीस पाँच सौ नब्बे भर्ती विद्यालय आवंटन संबंधित सबसे इंपॉर्टेंट बातचीत करनी है कि आज पुनः शुरू होगा विद्यालय आवंटन का कार्यक्रम। विद्यालय चॉइस करने में क्या क्या आपको सावधानी बरतनी है, किस प्रकार से आपको जो फॉर्म मिलेगा उस फॉर्म को विद्यालय की जो चॉइसेस हैं किस प्रकार से आपको भरनी है, बहुत सावधानी से बातचीत करेंगे इस वीडियो में। और कोशिश करूंगा कि आपको सारी जो एग्जैक्ट सिचुएशन है उससे रूबरू करा पाऊँ और क्या सिचुएशन है, किस प्रकार से आपको उसको कोप अप करना है, डील करना है उस सिचुएशन से, सारी चीज़ों पर चर्चा करेंगे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं छोटे से प्रोफेशनल अलर्ट के साथ। इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म अनअकैडमी लेकर आए आप सभी के लिए अनअकैडमी प्लस फीचर्स, जिसमें घर बैठे आप लाइव क्लासेस अटेंड कर सकते हैं कंफर्टेबली। अनलिमिटेड एक्सेस रहेगा सभी कोर्सेज पर, practice tests, batches, courses, mentorship guidance, exhaustive coverage रहेगा पूरे सिलेबस पर, regular doubt clearing session, live test series arrange कराई जाएगी, स्टडी मटेरियल पीडीएफ फॉर्म मिलेगा। सभी चीज़ों की लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Unacademy comprehensive batch course on UPTET 2021 जो जनवरी 25 से मार्च 6 तक है, जिसमें टॉप एजुकेटर आपके इंडिया के हैं, आपको प्रिपेयर कराएंगे। Unacademy final marathon series for CTET 2021 और वो भी 24 जनवरी से लेकर 30 जनवरी तक है। फ्री मैराथन सीरीज है जिसमें टॉप एजुकेटर आपको CTET क्रैक करने की टिप्स और ट्रिक्स बताएंगे। और अगर आप कोई भी पेड कोर्स या आपके फ्रेंड कोई भी पेड कोर्स खरीद रहे हैं तो उनको ज़रूर सजेस्ट करिए और आप खुद यूज़ करिए। Rai T T, R A I T T, छोटा सा रेफरल कोड है और इसको यूज़ करते ही आपको एक्स्ट्रा टेन परसेंट का बेनिफिट मिलेगा Rai Educational व्यूवर्स और Rai Educational सब्सक्राइबर होने के नाते। आप TET plus subscription one month, three month, six month, twelve month या ट्वेंटी फोर मंथ का भी ले सकते हैं। Let's crack it. तो मित्रों, जैसा आप सभी को पता है कि 25 और 27 दो दिवस में पूरे 75 जनपदों में विद्यालय आवंटन की प्रक्रिया प्रोसेस जो है वो शुरू होनी थी, लेकिन 25 को सर्वर की कुछ खामियों की वजह से वहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट हुई है और वो सर्वर को दुरुस्त किया करने में समय लगा और कई ज़िलों में तो देर शाम तक कह सकते हैं सात साढ़े सात बजे तक विद्यालय आवंटन किए गए, लेकिन कई ज़िलों में शाम को ही ये डील कर दिया गया था, सूचना प्रेषित कर दी गई थी कि अब ये विद्यालय आवंटन की कार्रवाई ये छब्बीस में होगी। जैसे लखीमपुर खीरी में एग्जांपल आपने देखा, वहाँ पर कल से हुआ, देर शाम तक वहाँ पर विद्यालय आवंटन की कार्रवाई चली। आज से प्रत्येक जनपदों में सबसे पहले जो अवशेष महिलाएं हैं या पीएच कैंडिडेट हैं, सबसे पहले उनके ऊपर फोकस किया जाएगा। फिर उसके बाद पुरुषों को कई ज़िलों में आज ही टाइम स्लॉट अलग टाइम स्लॉट में दे दिया जाएगा जहाँ पर नंबर ऑफ़ कैंडिडेट कम है। कई ज़िलों में जहाँ पर नंबर ऑफ़ कैंडिडेट ज़्यादा उनको कल पुरुष शिक्षकों को बुलाया जाएगा। तो अब आप लोगों को एक छोटा सा संक्षिप्त बात बता दूं, विद्यालय चॉइस कैसे करनी है। आप लोगों के लगातार ये प्रश्न आ रहे हैं कि सर चॉइस के ऊपर एक छोटा सा अपना सुझाव दे दीजिए ताकि हम कुछ एक पॉइंट इसको भी डील कर सकें। देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि मैं आप लोगों को जो बताऊंगा एकदम स्पष्ट और सटीक बात बताऊंगा, लॉजिकल बात बताऊंगा। आप उस पर विश्वास करिए ना करिए ये आपके ऊपर डिपेंडेंसी है, लेकिन मैं लॉजिकल तथ्य के साथ सारी चीज़ें रखूंगा। पहली बात रखता हूँ, आप पीएस का चुनाव करते हैं प्राइमरी स्कूल का, और एक होता है दूसरा ऑप्शन आपके पास कंपोजिट स्कूल है, ठीक है ना। अब इन दोनों में से किसको आपको चॉइस करना चाहिए, ये सबसे बड़ा प्रश्न है। मेरी नज़र से दोनों इक्विवेलेंट है, लेकिन कुछ वरीयता आपके कंपोजिट में आपको ज़्यादा मिलेगी। ऐसा क्यों है, ध्यान से समझिएगा। प्राइमरी स्कूल सिर्फ और सिर्फ जो उसका परिसीमन क्षेत्र है वो एक से लेकर पाँच तक है, सारी चीज़ें उस पर फोकस्ड हैं। आरटी नियम के हिसाब से वहाँ पर बालक होना अनिवार्य है, जितना अनुरूप है, तीस से ज़्यादा होने चाहिए। नहीं तो अभी जो आपने कई दिनों से शासनादेश देखा होगा कि दस हज़ार यानी कि हज़ारों की संख्या में ऐसे विद्यालय हैं, पीएस हैं, जिन पर विचार किया जा रहा है। बार बार पर, परीक्षा बैठक इसी को लेकर की जा रही है कि पीएस जहाँ पर आरटी मानक के हिसाब से अध्यापक नहीं है और अध्यापक हैं तो छात्र नहीं है, छात्र संख्या बहुत ज़्यादा, नामांकन बहुत ज़्यादा कम है, उनको बंद करने की बात की जा रही है और वहाँ के जो अध्यापक उनको समायोजित करने की बात की जा रही है। और मान लीजिए आपको वो वो विद्यालय आपने चॉइस किया और वो विद्यालय मिला आपको, तो पहली बार तो आपको आपकी वरीयता वाला विद्यालय मिल गया, लेकिन जब वो बंद हो जाएगा और फिर आपको उठाकर किसी भी विद्यालय में उठाकर हस्तांतरित किया जाएगा तो वहाँ पर आपको प्रॉब्लम क्रिएट होने को मिलेगी। तो मित्रों पीएस इस प्रकार से आपका जो है वो उसमें ये कोप अप करने के लिए आप तैयार रहिएगा। दूसरा, ज़रूरी नहीं कि ये सब जगह हो, ये भी ध्यान रखिएगा, ज़रूरी नहीं कि बहुत सही जगह हो। आरटी मानक को आप ध्यान में रखते हैं और आसपास के विद्यालय आप चुनाव करते हैं जहाँ पर आपको पता है कि आरटी मानक के हिसाब से वहाँ पर विद्यालय में छात्रों की नामांकन संख्या बहुत ज़्यादा है, बहुत रिलीफ में है, बहुत प्रॉब्लम नहीं होगी। कंपोजिट इसके वरीयता में थोड़ा सा ज़्यादा क्यों अच्छा है, इसको आइए हम लोग बात कर लेते हैं। कंपोजिट में प्राथमिक और जूनियर को दोनों को सम्मिलित करते हुए आपको तीस का नामांकन दिखाना है। बहुत ध्यान समझिएगा, ये मेरा व्यक्तिगत विचार कह सकते हैं या मुझे जो जानकारी है उसकी जानकारी के हिसाब से मैं आपको बातें बता रहा हूँ। लॉजिक आपको समझ में आए बहुत अच्छी बात है, नहीं समझ में आए तो भी बहुत अच्छी बात है। अगर आप ये देखिए, मैं डरा नहीं रहा हूँ, आप अपनी काबिलियत पर अगर आपको भरोसा है तो आप जाने के बाद आप भी नामांकन के ऊपर फोकस कराकर नामांकन संख्या बढ़ा सकते हैं और आराम से मज़े कर सकते हैं। तो याद ये बात रखिएगा कि छात्र अगर आपके विद्यालय में तय मानक के हिसाब से ज़्यादा हैं, जितने ज़्यादा छात्र छात्राएँ होंगी उतना ही आप सेफ मोड पर रहेंगे हमेशा। इस बात को थोड़ी बहुत गलतियाँ इधर उधर होंगी वो नेग्लिफाई कर दी जाएंगी सिर्फ और सिर्फ नामांकन की वजह से। तो इस बात को बहुत अच्छे से याद रखिएगा, ठीक है। बाकी फॉर्म भरते समय आपको यही वरीयता, फॉर्म भरते समय यही आपको फोकस करना है। क्या करना है कि जो चार विद्यालय का चुनाव हो, अधिकतर महिलाएं या पीएच मित्र जो हैं उनको तो पहला ही विद्यालय चॉइस करने पर तुरंत उनको वो विद्यालय दे दिया जा रहा है।
लेकिन जो पुरुष कैंडिडेट की बारी आएगी तो इसीलिए मैं इसको ज़्यादा फोकस करके बता रहा हूँ कि जो मित्र परेशान हैं, लगातार कमेंट कर रहे हैं, उनको एक दिशा निर्देश, उनको एक दिशा निर्देश मैं दिखा सकूँ कि आप जो फॉर्म भरेंगे और चार विद्यालय का चुनाव होगा, वो जब आपके पास एलसीडी जो लगी रहेगी उसमें आप अपनी चॉइसेस को देखते रहिएगा कि कौन सी चॉइस, एक रफ पेपर अपने पास रखिएगा, फॉर्म अपने पास रखिएगा, फॉर्म में सारा डिटेल अपना रख लीजिएगा, लेकिन विद्यालयों का विद्यालयों का नाम मत लिखिएगा, ठीक है। तो विद्यालय का जो चुनाव करना है वो उसी एलसीडी स्क्रीन पे जो आपको दिखाया दिखाई जाएगी और दीवार पर जो चस्पा की जाएगी उसके आधार पर आप संशोधन करते रहिएगा। लास्ट टाइम जब आपका नंबर आने वाला है तो फटाफट नंबर ऑफ पीएस भर लीजिएगा, जो चार या पाँच आपको भरने को रहेगा। फिर उसके बाद आप चले जाएंगे और अपना जैसे ही बताएंगे वहाँ पर वो वैकेंट होगा, तुरंत आपको वो दे दिया जाएगा। और ये बात बहुत फोकस तरीके से याद रखिएगा कि सबसे ज़्यादा शिक्षक रहित विद्यालय पुरुषों को ही फोकस करके दिया जाएगा। तो इस बात को बहुत ही अच्छे तरीके से एक्सेप्ट कर लीजिएगा, क्योंकि आपको जाकर वहाँ इंचार्ज बनना है तो जिम्मेदारियों का वहन आपको करना पड़ेगा। बाकी आपका कोई भी व्यक्तिगत विचार हो, प्रश्न हो, आप जरूर कमेंट करिएगा। मेरा व्यक्तिगत विचार था आपको दिशा निर्देश देने का, तो वो मैंने दिया। बाकी के Latest Update के लिए बने रहिए। Best of luck, thank you so much.